हर्ट्ज का डिस्प्ले भी है इसमें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हनान और आपको welcome करता हूं Hun Tech के चैनल पर। सो यार, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं पांच ऐसे स्मार्टफोन से रिलेटेड जो आप बाय कर सकते हैं अंडर ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर। तो एक बीस हज़ार की रेंज ऐसी होती है जिसमें आप एक अच्छा स्मार्टफोन बाय कर सकते हैं, नॉर्मल कैमरास, अच्छी बैटरी और एक ठीक ठाक प्रोसेसर भी आपको देखने को मिल जाता है। यार, आज की इस वीडियो में मैं आपसे ऐसे ही पांच स्मार्टफोन की बात करने वाला हूं जो आप बाय कर सकते हैं अंडर ट्वेंटी थाउजेंड की रेंज के अंदर। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, अगर पहले से किया हुआ तो यार बेल के आइकन पे भी क्लिक कर दो ना, लाइक शेयर करके जाना, ठीक है। पहले स्मार्टफोन की तो उसमें हमारे पास सबसे पहले आता है Nokia 3.4। अगर मैं बात करूं Nokia 3.4 से रिलेटेड तो यार ये एक साल पहले ये थोड़ा पुराना स्मार्टफोन है। जब लॉन्च हुआ तो, तो इसकी कीमत पच्चीस हज़ार या चौबीस हज़ार के रेंज के करीब में आती थी, लेकिन अब चूंकि नोकिया को मेरा ख्याल है होश आ गया या पता लग गया कि हमारे स्मार्टफोन ऐसे तो बिकने नहीं है, तो इन्होंने इसकी प्राइस ड्रॉप की है जो कि अब सतारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, ये आपको ऑफलाइन मार्केट में, ये ऑनलाइन मार्केट का मैं आपको वैसे रेट बता रहा हूँ जो कि दराज पे लगा हुआ था पिछले दिनों, लेकिन अब शायद चूंकि इससे भी कम हो गया रेट। तो अगर हम बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की तो इसके अंदर यार चार जी बी की रैम आती है, चौंसठ जी बी स्टोरेज है, फिर स्नैपड्रैगन फोर सिक्सटी का प्रोसेसर है। अगर इसके डिस्प्ले की भी बात करें तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल की स्क्रीन है, जो कि नॉर्मली आपको इस प्राइस रेंज में इतनी ही स्क्रीन आपको या इतनी रेजोल्यूशन देखने को मिलती है। डिस्प्ले साइज ठीक है, सिक्स पॉइंट थ्री नाइन inch इसका डिस्प्ले है। और इसकी अगर अगर इसके बैक के कैमरास की बात करें तो इसके अंदर ट्रिपल कैमरा सेटअप आता है, जिसके अंदर 13 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड सेंसर है और साथ एक 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर आता है। और वहीं पे अगर इसके फ्रंट कैमरा की बात करें तो 8 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है, जिससे आप एक डिसेंट सी या कह लें नॉर्मल सी क्वालिटी की पिक्चर्स आप ले सकते हैं, जो कि आप नॉर्मली इस प्राइस रेंज में नोकिया के फ़ोन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इसकी चार्जिंग की तो यार इसके अंदर 4000mah की बैटरी है, Fast charging की कोई इस तरह की कोई चीज़ इसमें देखने को नहीं मिलती हमें। और इसके अलावा इसके अंदर 10 वॉट की चार्जिंग आपको देखने को मिलती है, जो कि आप 10 वॉट से आप इसके फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। बात करूं अगर मैं इसके की फीचर्स की तो इसके अंदर बैक पे फिंगरप्रिंट और फ्रंट पे फेस आईडी दोनों ही इंक्लूडेड हैं। और अगर इसके अलावा बात करें अपग्रेशन की तो नोकिया आपको पता है अपने हर फ़ोन के साथ दो साल पहले तो तीन साल की अपग्रेशन देता था, लेकिन चूंकि नोकिया ने इसको चुप करके साइड पे कर दिया और इस तीन साल से अब दो साल पे आ गए हैं। सो यार आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉइड टेन देखने को मिलेगा, लेकिन जैसे ही आप फोन अपडेट करेंगे तो इलेवन की अपडेट आई भी होगी फोन के अंदर, और उम्मीद है इसमें एंड्रॉइड ट्वेल्व की भी अपडेट आ सकती है। सो ये था हमारा पहला स्मार्टफोन इस रेंज में। इसके अलावा बात करें अगर दूसरे नंबर पे हमारे पास स्मार्टफोन निकल के आता है, उसका नाम है Realme c21, जो कि अगर अब की बात करें तो यार ये एक साल पुराना स्मार्टफोन है, पिछले साल अप्रैल में लॉन्च हुआ था, जो कि इस टाइम पे थोड़ा सा पुराना है, लेकिन अभी भी आपके लिए वैल्यू फॉर मनी हो सकता है, क्योंकि इसके स्पेसिफिकेशन अभी भी उस लिहाज से बहुत बेहतर है जो आज के स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं इस रेंज में।
तो अगर मैं बात करूं इसकी स्पेसिफिकेशन की, तो सबसे पहले बात भी सी इलेवन के डिज़ाइन की, तो इसका भी सी रियलमी के बाकी फ़ोन्स की तरह एक टिपिकल डिज़ाइन है, जैसे कि पिछले रियलमी के कई सारे हम स्मार्टफोन में देख चुके हैं। बैक पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है और फ्रंट पे यार एक ड्यू ड्रॉप नॉच देखने को मिलती है आपको। इसके अलावा अगर हम इसकी रेजोल्यूशन, स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करें तो इसके अंदर एक 720 पिक्सल का डिस्प्ले है, जो कि एक ठीक ठाक आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है। नॉर्मली इस प्राइस रेंज में हमें यही इस तरह का डिस्प्ले देखने को मिलता है। अगर मैं बात करूं इसके रैम की, तो यार इसके अंदर चार जीबी की रैम है, चौंसठ जीबी की स्टोरेज है। यूजुअली इसका एक three G B thirty two G B वाला वेरिएंट भी आता है, जो कि ऑनलाइन मार्केट में आता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी इस रेंज में थ्री जी बी या थर्टी टू जी बी वाला वेरिएंट बाय करना चाहेगा। अब बात करें इसकी अगर बैटरी की, तो इसके अंदर एक five thousand M A H reverse charging वाली बैटरी है, जिसमें हम टेन वाट की चार्जिंग देखने को मिलती है, कोई Fast charging नहीं है इसके अंदर। ट्रिपल कैमरा सेटअप है, बैक पे फ्रंट पे फाइव मेगापिक्सल का कैमरा है, जो कि थोड़ा सा कम है, लेकिन ठीक है, आपको normal day to day use में कोई इसमें देखने को मसला नहीं मिलेगा। फ्रंट मैं बात करूं इसकी परफॉर्मेंस की, तो इसमें 2.3 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि मीडियाटेक की तरफ से आता है Helio G thirty five, twelve nanometer based processor है, जो कि आपको day day to day use में नॉर्मल एक परफॉर्मेंस देखने को मिलती है इस फोन से। तो यार ये फोन एंड्रॉइड 10 के साथ आया था, तो इसके अंदर एंड्रॉइड 11 या इस तरह की अपग्रेडेशन भी देखने को नहीं मिली हमें। कुछ फीचर्स की बात की जाए तो यार बैक पे आपको फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है और फ्रंट पे आपको फेस आईडी की सपोर्ट अवेलेबल है, three point five M M jack और एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन, इस तरह के फीचर्स भी अवेलेबल है। तो ये था हमारा आज का दूसरा स्मार्टफोन। चलते हैं अब तीसरे स्मार्टफोन की तरफ। इसमें जो तीसरे नंबर पे स्मार्टफोन ऐड करने वाला हूं उसका नाम है Infinix hot 11 play, जो कि इन्फिनिक्स की तरफ से एक स्मार्टफोन देखने को मिलता है हॉट सीरीज का। अगर इस फोन की बात करूं तो सबसे पहले डिजाइन की बात कर लेते हैं। इन्फिनिक्स का वही पुराना डिजाइन देखने को मिलता है जो टिपिकली आपको इससे पहले भी कई सारे इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन में देखने को मिल चुका है। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके डिस्प्ले की तो 720 पिक्सल का डिस्प्ले देखने को मिलता है ड्यू ड्रॉप नॉच के साथ। और वहीं अगर इसके कैमरास की बात की जाए तो बैक पे ड्यूल कैमरा सेटअप है और फ्रंट पे सिंगल सेल्फी शूटर है। बैक पे 13 मेगापिक्सल और साथ टू मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर है। वहीं अगर फ्रंट की बात की जाए तो फ्रंट पे एक 8 मेगापिक्सल का सेंसर है, जो कि नॉर्मली इस रेंज में हमें यही सेंसर देखने को मिलता है। अगर बैटरी की बात की जाए तो यार इसके अंदर 6000 mAh की बैटरी है। 6000 mAh समझते हो, दो दिन तीन दिन कहीं नहीं गई ये बैटरी। तो ये बैटरी आपको इसकी, लेकिन चार्ज करने जब बैठोगे ना तो Fast charging नहीं है, दो दिन चार्ज पे भी लगा के रखना है, रात को चार्ज पे लगा के सोएंगे तो सुबह तक चार्ज होगा। तो अगर हम बात करें इसकी बैटरी की तो यार बहुत बड़ी बैटरी है, लेकिन इसके साथ अगर इन्फिनिक्स 15 वाट Fast charging भी दे देती तो एक बेहतर ऑप्शन हो सकती थी। लेकिन चूंकि इसके साथ 10 वाट की एक बहुत कम, I think 6000 की बैटरी को चार्ज करने के लिए एक बहुत कम चार्जिंग है। लेकिन, लेकिन बात करूं अगर इस प्राइस रेंज की तो इस प्राइस रेंज में यार आपको कोई भी Fast charging प्रोवाइड नहीं कर रहा होता। अगर हम इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो इसके अंदर भी मीडियाटेक का हीलियो जी थर्टी फाइव देखने को मिलता है, जो कि आपको इससे पहले सी इलेवन में या इससे पहले भी कई सारे स्मार्टफोन में इस रेंज में आपको नॉर्मली देखने को मिल जाता है। लेकिन आप इस पे गेमिंग नहीं कर सकते। अगर जैसे कि आप पबजी या आप इस पे असफाल्ट या इस तरह की कोई गेम खेलना चाह रहे हैं तो उस लिहाज से ये फ़ोन नहीं बनाया गया।
सो यार अगर हम बात करें इस फोन की सिक्योरिटी की तो इसके अंदर बैक पे आपको एक फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है और फ्रंट पे फेस आईडी देखने को मिल जाती है। अगर बात कर ली जाए इस स्मार्टफोन की अपडेट्स के रिलेटेड तो इसके अंदर एंड्रॉइड 11 देखने को मिलता है। इसे कोई अपडेट देखने को नहीं मिली या इसमें अगर इन्फिनिक्स ने कहा नहीं है कि वो अपडेट देगी, तो ये एंड्रॉइड 11 के साथ आप। सो यार चौथे नंबर पे जो इस लिस्ट में मैं स्मार्टफोन ऐड करने वाला हूँ वो इस लिस्ट का सबसे बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है, बल्कि इस वीडियो का, इस प्राइस रेंज का सबसे बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है। अगर मैं बात करूं सिर्फ इसके फीचर्स की तो इसके अंदर 48 मेगापिक्सल का यार बैक कैमरा है। इसके अलावा इसके अंदर एक गेमिंग प्रोसेसर है, मीडियाटेक का Helio G eighty twelve nanometer based processor है, जो कि गेमिंग के लिए एक बड़ा अच्छा प्रोसेसर है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इसकी बैटरी की तो इसके अंदर Fast charging इंक्लूड की गई है। अलबत्ता इसके बॉक्स में से आपको फास्ट चार्जर नहीं मिलता, लेकिन वो आप आफ्टर मार्केट बाय कर सकते हैं। सो यार ऑल इन ऑल ये एक बेहतरीन स्मार्टफोन होने वाला है इस रेंज में, इस प्राइस टैग में। और हाँ, एक फीचर्स तो मैं बताना ही भूल गया, बात सुनो, 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले भी है इसमें, किसी को बताना ना। जी हाँ, तो मैं आपसे बात करने वाला हूँ Tecno spark 7 pro की। तो सर अगर मैं इसकी प्राइस रेंज की बात करूँ तो इसमें आपको दो स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं, जिसमें एक छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट है और एक इससे कम वेरिएंट है जिसमें चार जीबी की रैम आपको चौंसठ जीबी की स्टोरेज देखने को मिलती है, जिसका प्राइस टैग अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड देखने को मिल जाता है। अगर इसके डिजाइन की बात करें तो बैक और साइड आपको प्लास्टिक देखने को मिलती है, जो कि नॉर्मली आपको इस रेंज में यही देखने को मिलती है। और अगर कैमरास की बात की जाए तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया 48 मेगापिक्सल का कैमरा, साथ दो सेंसर दिए गए हैं एआई के, जो कि एक किस्म का एक सपोर्ट करते हैं, कैमरा तो नहीं है खैर, वो एक सेंसर्स हैं। और साथ आपको एलईडी फ्लैश देखने को मिलती है। वहीं अगर फ्रंट की बात की जाए तो फ्रंट पे 8 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिलता है और एक ड्यू ड्रॉप नॉच देखने को मिलता है आपको। अगर बात कर ली जाए इसके डिस्प्ले की तो 720 पिक्सल का डिस्प्ले देखने को मिलता है, 6.6 इंचेस की स्क्रीन के साथ आपको देखने को मिलेगा। 5000 mAh बैटरी के साथ आपको देखने को मिलता है, जो आपको एक अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, मीडियाटेक हीलियो जी एटी का प्रोसेसर देखने को मिलता है। सो यार अगर आप गेमर भी हैं, आप नॉर्मल गेम खेलते हैं जैसे कि पबजी या आप असफॉल्ट या इस तरह की कोई भी गेम खेलते हैं तो ये फोन ईजिली उसको रन कर लेगा, आपको उसमें कोई लैग या आपको कोई जर्क देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात कर लीजिए इसके फीचर्स की तो यार बैक पे फिंगरप्रिंट आपको देखने को मिलता है, फ्रंट पे आपको फेस आईडी की सपोर्ट देखने को मिल जाती है। सो यार किसी भी तरह से टेक्नो ने इसमें कोई कॉस्ट कटिंग या इस तरह की कोई हरकत नहीं की। अगर बात कर ली जाए इसके डिस्प्ले की, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिलता है। सो यार आप भी इस फोन को जरूर चेकआउट कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं इस लिस्ट के अगले और आखिरी स्मार्टफोन में। मैं आखिरी स्मार्टफोन ऐड करने वाला हूं जो कि आता है सैमसंग ब्रांड की तरफ से, जिसका नाम है सैमसंग A03s। अगर इसके डिजाइन की बात की जाए तो वही टिपिकल सैमसंग का डिजाइन देखने को मिलता है जो नॉर्मली सैमसंग के दूसरे फोन इसी ए सीरीज के स्मार्टफोन में आपको पहले भी बहुत बार देखने को मिल चुका है। अगर मैं इसके डिस्प्ले की बात करूं तो इसके अंदर एक Notch display देखने को मिलता है जो कि 720 पिक्सल की रेजोल्यूशन के साथ आता है। 6.5 इंचेस का ठीक ठाक डिस्प्ले है। सो चूंकि ये सैमसंग का डिस्प्ले है तो आप जानते हैं इसकी कलर एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। वहीं अगर बात कर ली जाए इसकी स्टोरेज स्पेसेस की तो इसके अंदर सिक्सटी फोर जीबी की स्टोरेज देखने को मिलती है, वहीं फोर जीबी की रैम भी आपको साथ देखने को मिलती है।
अगर हम इसके प्रोसेसर की बात करें तो यार इसके अंदर मीडियाटेक का हीलियो पी थर्टी फाइव का प्रोसेसर है, जो कि एक अंडर पावर प्रोसेसर है। इस रेंज में अगर आप देखें तो आपको टेक्नो और इन्फिनिक्स इससे बहुत बेहतर प्रोसेसर दे रहे होते हैं। तो अगर हम बात कर लीजिए इसकी बैटरी की, तो यार इसके अंदर 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि टाइप सी चार्जिंग के साथ आती है। Fast charging इस तरह की कोई भी इंक्लूड नहीं की गई। कैमरास की बात की जाए तो ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलता है। बैक पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, जिसमें 13 मेगापिक्सल, उसके साथ 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो और एक डेप्थ सेंसर है 2 मेगापिक्सल का। वहीं अगर फ्रंट की बात की जाए तो 5 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी शूटर देखने को मिलता है। और इसके अलावा हम बात करें इसके की फीचर्स की, तो side mounted fingerprint scanner available है, आपको फेस आईडी की सपोर्ट देखने को मिलती है। एंड्रॉइड 11 के साथ ये स्मार्टफोन आता है। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपको इस वीडियो में कोई कमी लगी हो तो उसके रिलेटेड भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। सो यार आपके कमेंट्स से हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी कि हम क्या चीज़ें इंप्रूव कर सकते हैं और किन चीज़ों में हम इंप्रूवमेंट ला सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। अपना ख्याल रखें, दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।